असलाम ओलाइकुम वेलकम टू माई चैनल तो आज हम बना रहे हैं और्यो शेक इसकी रेस्पी बहुत ही असान है और यह हर एक की फेवरेट भी होती है और यह बिस्कीट तो हर एक का फेवरेट भी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मारे चैनल सब् आठ से 9 अदद ओर्यो के बिसकीट है मेरे पास बाजार में इजली अवेलिबल है आप इसी भी दूकान से इसे पुर्चेज कर सकते हैं मेल टिट चॉकलीट ली है मैंने 3 से 4 खाने के चमच आप इसे घर में easily बना सकते हैं ये cubes में चोकलिट लिये मैंने एक अदद मैंने pack लिया था और इस तरह इसके cubes बना लिये थे आप कोई सी भी chocolate ले सकते हैं दो खाने के चमच मैंने पिसे वे बादाम लिये हैं और पांच अदद मैंने काजु लिये हैं दो ग्लास मैंने फूल फैट दूद लिया है, वीडियो स्टार्ट करते हैं अब, एक जग लिया है मैंने , ऐब इसमें हम डालेंगे O sparks, साथ ही मैं इसमें चोकलीट दूँंगी इसके बाद हम इसमें मैटेड चोकलीट डालेंगे , दूर शामिल कर देंगे इसमें, चीनी हम इसमें एड़ नहीं करेंगे, बदाम और काजु डाल कर इसे ब्लेंड कर लेंगे, चीनी डालने की इसमें कोई जरूरत नहीं क्यूंकि चॉकलीट तो आर्रेड़ी मीठी होती है, और और ये बिस्किट भी हमारे मीठे हैं, अगर फिट भी आपको चीनी कम लेगे, तो आप इसमें थोड़ी सी एड़ कर लीजेगा, ब्लेंड हो गया, अब हम इसे ग्लास में निकाल लेते हैं, इस तरह मैंने गार्णिश किया है, और ये बिस्किट से, अब इसके उपर बदाम डाल देंगे, तोड़े से इस तरह कादि उड़ाल देंगे, चॉकलिट के क्यूब श्राल देंगे इसके उपर, बहुत ही यमी और क्रीमी और ये शेक हमारा त्यार है, आप इसे अपने बच्चों को बना कर देंगे, गेश को सर्व करें, हर को इसे पसंद करेगा, तो और ये शेक की हमारी ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके बताएं, वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने वीडियो आपको कैसे लगे लगे, तो और ये शेयर करें,